देखिए एक trigonometry का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? The largest value of cos square theta minus six sine theta cos theta plus three sine square theta plus two is. कई क्वेश्चन को हम जब मेथड से करते हैं तो टाइम लगता है, पर अगर हम लॉजिक ट्रिक या ऑप्शन से करें तो बहुत जल्दी होते हैं, यानी option elimination is the best method. अब इस तरह के क्वेश्चन जब कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आए तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले एक बात समझिए, जैसे यहां पर cos स्क्वायर है, ये थ्री है, अगर थोड़ी देर के लिए सोचिए इसकी वैल्यू वन होती मैक्सिमम जब थीटा 90 रखते तो थ्री प्लस टू कितना होता है? फाइव। यानी आपको लार्जेस्ट वैल्यू बोली तो यानी आपका आंसर फाइव या फाइव से बड़ा तो होना चाहिए। ये माइनस फोर है, नहीं हो सकता। ये फोर माइनस रूट टेन है, ये भी नहीं हो सकता। ये जीरो है, ये भी नहीं हो सकता। तो फोर से बड़ा केवल एक ही आंसर है, ये आंसर खत्म। यानी आप हर क्वेश्चन को ये सोचे कि मेथड से जल्दी कर लेंगे, ऐसा नहीं होगा। पर हाँ, कुछ क्वेश्चन मेथड, कुछ लॉजिक, कुछ ट्रिक, कुछ ऑप्शन, इन सबसे करना चाहिए। अब इसको अगर आप वैसे करते तो क्या होता, देखिए टू तो अलग लिखा ही है, cos square theta plus sine square theta, three को लिख लिया और प्लस इसको लिख लिया टू साइन स्क्वायर थीटा जो बचा है, और इसको लिखा minus three sine two theta. कैसे? क्योंकि sine theta into cos theta को हम साइन टू थीटा के फॉर्मूले से ब्रेक कर सकते हैं। अब सोचिए अगर मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं तो मुझे भी टाइम लगेगा, इस सेम थिंग के आपको भी टाइम लगेगा। अब ये वन हो गया तो two plus one plus two cos square theta को लिख सकते हैं one minus cos two theta by two, two तो पहले ही है तो टू मत लिखिए, minus three times of sine two theta. अब ये मिलके हो गया फोर और माइनस में कितना आ गया cos two theta plus three times of sine two theta. अभी लीनियर trigonometry इक्वेशन है। लीनियर trigonometry जो इक्वेशन होती है a sine theta plus b cos theta equal to c, तो लीनियर trigonometry इक्वेशन को का मैक्सिमम वैल्यू जो होता है वो होता है root of a square plus b square, और मिनिमम वैल्यू जो होता है वो होता है minus of root a square plus b square. इसका मतलब इन दोनों के कोफिशिएंट वन और थ्री है, तो इसका मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू क्या होगा, under root one plus nine, यानी मैक्स वैल्यू होगी रूट टेन और मिनिमम वैल्यू होगी माइनस रूट टेन। अब ये जब जबकि पॉजिटिव पर यहां निगेटिव लगा तो इसका मतलब जो मिनिमम है वो इसका मैक्सिमम हो जाएगा। तो देखिए क्या हो जाएगा, four minus root ten this equal to four plus root ten. But आपने इस क्वेश्चन को बिना सिंगल स्टेप लिखे भी सॉल्व कर लिया, केवल इतना सोच के कि अगर मैं थीटा को 90 ले लूं तो ये जीरो ये जीरो, बट ये थ्री प्लस टू फाइव, यानी फाइव या फाइव से बड़ा ही आंसर हो सकता था और फाइव से बड़ा एक ही ऑप्शन था। आप इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, राइट।